प्रधान मंत्री जी की हिम्मत कि आपके सामने आके कहें कि पाथ सालों में उनको जानकरी ही नहीं है कि यहाँ पे छुट्टे जानवर की समस्या है अरे कौन सी दुन में रह रहे हैं कौन सी दुनिया में मस्त हैं अरे उत्तर प्रदेश में आप एक किलो मीटर चल जाएए चलिए गारी से मत आईए हेलिकॉप्टर से उड़के उपर से देख लीजिया आज मैंने देखा हर ज़िए छुट्टे जानवर है और आपको दिख नहीं रहा है इनकी हिम्मत कैसे हुई मुख्यमंत्री जी की हिम्मत कैसे हुई कि 12,00,00 सरकारी पर खाली रखे इनोंने हिम्मत कैसे हुई कि आपको 70,00,00,00 रोजगार की गोशना और वचन देके 4,00,00,00 रोजगार नहीं बनाए कैसे हिम्मत हुई आपने हिम्मत दी नाराज हूँ मैं आपसे शिकायत है मेरी आपने हिम्मत दी क्योंकि आप इस धर्म और जाती के जाल में फशे हुए हो और इस जाल में जब तक फशे रहोगे तब तक इसी तरह से ये प्रधान मंत्री जी मुख्यमंत्री जी इनके तमाम मंत्री आकर आपके सामने कहेंगे धर्म की बात करेंगे जाती की बात करेंग विकास होगा इनका सत्ता में रहेंगे ये फूलेंगे फलेंगे इनके बड़े बड़े उद्योग पती मित्र विकास आपका नहीं होगा तो आज मैं यहां खड़ी होकर आपको बताने आई हूँ आखें कोलिए नींद से जागिए जागरोख हो जाएए आप नौजवान हो इस देश का भविश्य हो आप समझदार हो माता पिता ने आपको बाद मेहनत से पढ़ाया है मैं जानती हूँ जब मैं गरीब से गरीब घर में जाती हूँ मुझे बताया जाता है कि दीदी हमने बहुत मेहनत से इनको शिक्षित किया मैं गरीब से गरीब महले में जाती हूँ लखणाओं के महले में मैं गई वाल्मी की महले में सफाई कर्मचारियों ने मुझे पताया कि दीदी जो भी है बहुत मेहनत की लेकिन इनको पढ़ाया है हमने आई टी आई पढ़े थे मे की थी बी एस सी की थी किसी के पास रोजगार ने